इस वीडियो में हम Splitting field डिस्कस करेंगे। मुझे ये यूनिट वैसे तो स्टार्टिंग से करानी थी बट काफ़ी सारे लोगों को Splitting field टॉपिक की ज़रूरत ज़्यादा ज़रूरत थी, तो मैंने सोचा कि यहाँ से स्टार्ट करा देते हैं और इसके एग्जाम्पल्स, उसकी Definition देख लेते हैं और जो थ्योरम्स की ज़रूरत पड़ेगी एग्जाम्पल्स में उसका मैं रिज़ल्ट आपको बता दूँगी कि किस तरीके से आपको एग्जाम्पल में यूज़ करना है और थ्योरम के प्रूफ हम बाद में देख लेंगे और जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस यूनिट के वो मैं बाद में कवर करा दूँगी। तो अभी Splitting field से स्टार्ट करते हैं। So the definition is, let fx be any polynomial over a field f, then an extension K of f is called the splitting field of fx over f if first point, K contains all the roots of fx. आपके पास ये कोई फील्ड है f, ठीक है, उसको आपने उसको f का एक्सटेंशन हमने ले लिया K, तो f को हमने थोड़ा सा एक्सटेंड कर दिया, तो यहाँ से ये आपका पूरा जो है वो बन गया K, ठीक है। तो आपके F में जो पॉलिनोमियल्स होंगे वो हमने डिनोट कर दिया fx से, ठीक है। fx क्या है, पॉलिनोमियल्स हैं। Fx be any polynomials over the field, fx polynomials हैं ओवर द फील्ड f। तो हम कुछ एलिमेंट्स से को इसमें ज्वाइन करके फील्ड F में उसको एक्सटेंड कराते हैं तो K उसकी एक्सटेंशन कहलाएगी। तो यहाँ पर कुछ कंडीशंस हैं कि एक्सटेंशन कब होगी, कब हम K को एक्सटेंशन कह सकते हैं। नंबर वन पॉइंट है K contains all the root of fx। ये जो fx है वो क्या है, रिंग ऑफ पॉलिनोमियल्स है। आपका जो ये f है उसमें जो रिंग ऑफ पॉलिनोमियल्स होंगे, रिंग ऑफ पॉलिनोमियल्स में बहुत सारे पॉलिनोमियल्स आपको मिलेंगे, एफ एक्स, जी एक्स, बहुत सारे पॉलिनोमियल्स। तो जो आपका K है वो क्या कंटेन करे, उसमें सारे रूट्स हों आपके जो पॉलिनोमियल्स, आपको रिंग ऑफ पॉलिनोमियल्स से जो आपके पॉलिनोमियल होंगे, जब आप उनका रूट्स निकालो तो वो सारे कंटेन करने चाहिए इस एक्सटेंशन में। जब हम एग्जाम्पल्स इसके सॉल्व करेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि प्रैक्टिकली इनका मतलब क्या है। तो बेसिकली अभी के लिए जो एक्सटेंशन है वो सारे रूट कंटेन करने चाहिए पॉलिनोमियल्स के। Second is if L is any other extension of F containing all the root of fx। अब हम ये मान के चलते हैं कि जो एक कैपिटल L हमारे पास कोई एक्सटेंशन है किसकी, F field की, और उसके पास सारे रूट्स हैं आपके पॉलिनोमियल्स के, then K जो होगी वो क्या होगी, सब फील्ड होगी F की। कुछ इस तरीके से अगर ये F है और L अगर आपका एक्सटेंशन है, ये पूरा अगर ये आपका एक्सटेंशन है तो जो K होगा वो आपकी सब फील्ड होगी, ठीक है, इस तरीके से। Then if degree of f x is equals to n, जो आपका पॉलिनोमियल है अगर उसकी जो डिग्री है वो एन होती है तो हमें पता है कि जितनी डिग्री होगी उतने ही रूट्स हमें मिलने हैं, and a one a two till a to the power n जो रूट्स हो जाएंगे उस पॉलिनोमियल के, तो आपको रूट्स कितने मिलेंगे, जितनी उसकी डिग्री होगी। Then we know that f a one one a two one and till a n is the smallest field which contain f and this. अब देखिए ये क्या है, एक्सटेंशन हो गया।
अब एफ आपकी फील्ड थी, ये जो सारे रूट्स हैं आपके a one a two a n मान लो, ये भी ये मान लो, तो ये जो सारे रूट्स हैं अगर हम उस फील्ड में ज्वाइन कर देते हैं तो फील्ड कैसी हो गई, एक्सटेंड हो गई, और अब ये पूरा क्या बन गया, एफ का एक्सटेंशन के बन गया, ठीक है। ये आपका एफ था, तो इसमें जो रूट्स हमें जो मिले a one a two and so on till a to the power n, n roots हमें मिल गए, जैसा भी, जिस जैसा भी आपका पॉलिनोमियल है। अगर उसको मैंने एफ में ज्वाइन कर दिया तो ये पूरा क्या बन गया, के बन गया, एफ का एक्सटेंशन बन गया जब हमने उसके रूट्स को ज्वाइन कर दिया, ठीक है, यही है। और ये जो आपकी फील्ड होगी वो ऐसी स्मॉलेस्ट फील्ड होगी सबसे, जो आपकी एफ को कंटेन कर रही हो और इसको कंटेन कर रही हो। I hope I am clear. ये जो थी वो डेफिनेशन थी। अब जो एक बात और मुझे आपको बतानी है वो ये है, जो इस फील्ड एफ को एक्सटेंड कर रहे हैं, ये जस्ट आपको सपोज करना है, ठीक है, कि आपकी जो फील्ड है कुछ हमें रूट्स ऐसे मिले जो रैशनल थे और कॉम्प्लेक्स थे, इमेजिनरी रूट्स थे, जिनको ज्वाइन करके, जिनको हमने ऐड करके इस फील्ड को एक्सटेंड करके के बना दिया। अब आपको ये नहीं समझना कि ये जो रैशनल नंबर है वो यहाँ पर इंक्लूड हो रहे हैं तो फिर उनको हम ऐड करके मान के उसको फील्ड को एक्सटेंड कर रहे हैं। रैशनल नंबर जितने भी थे आपके वो ऑलरेडी यहाँ पर हैं, तो ये जो रैशनल आपको मिलेगा ये ऑलरेडी इसके अंदर एब्जॉर्ब हो जाएगा, ठीक है। इन ये जो है ऑलरेडी इसके अंदर है। एक्सटेंड तो हम तब कराएंगे जब हम कुछ एक्स्ट्रा ऐसे एलिमेंट्स इसमें डाल रहे हैं जिससे कि वो वैल्यू एक्सटेंड हो जाए। अब कुछ एलिमेंट्स जो ऑलरेडी इस रैशनल, इस फील्ड, इस रैशनल की फील्ड में ऑलरेडी हैं, उनको आप ऐड करके फील्ड को एक्सटेंड नहीं करा सकते। कॉम्प्लेक्स नंबर इसमें ऐड होकर इस फील्ड को एक्सटेंड ज़रूर कर रहे हैं, बट रैशनल नंबर जो आपको मिलेंगे वो ऑलरेडी इस रैशनल नंबर की फील्ड में है, तो वो इसको ज्वाइन करके जो है रैशनल नंबर नहीं बना रहे। फॉर एन एग्जाम्पल, अगर आपको कॉम्प्लेक्स नहीं मिलता, सिर्फ रैशनल रैशनल मिलता है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपने जो है रैशनल जो आपको रूट्स मिले उनको ज्वाइन करके पूरी फील्ड बना दी, because rational जो नंबर्स हैं वो ऑलरेडी आपके क्यू जो आपकी फील्ड है उसमें इंक्लूडेड ऑलरेडी हैं। आप उनको एक्स्ट्रा ऐड करके कोई आप फील्ड एक्सटेंड नहीं कर रहे उस चीज़ को। इसका यूज़ जो है हम आगे एग्जाम्पल्स में करेंगे, तो एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं Splitting field को।